इस सर्किल को अपने को समझना पड़ेगा।
हाँ।
This is called phasor which is very important concept in SHM and waves also. Okay, ठीक है, इस चीज़ को अपने को समझना पड़ेगा, ठीक है।
जी।
सो इसको PHASOR DIAGRAM भी कुछ लोग बोलता है और प्रोजेक्शन भी बोलता है, ठीक है।
हाँ।
Projection of UCM, uniform circular motion, ठीक है।
जी। हाँ।
देखो
हाँ।
मान लो कोई भी पेंडुलम है यहाँ पे, ठीक है, ये ऑसिलेशन हो रही है तो इस डायरेक्शन में ऑसिलेशन हो रही है इसकी, ठीक है। अपने को पता है एक्सट्रीम पोजीशन होता है और बीच वाला मीन पोजीशन होता है, और इस टाइप का कुछ अगर देखोगे तो ये, ये कंप्लीट वन ऑसिलेशन मैंने बना दिया है।
हाँ। हाँ।
अगर तुम्हें ध्यान हो तो पूरे SHM में जो डिस्प्लेसमेंट आया था, डिस्प्लेसमेंट इक्वेशन, वो क्या था, A sine omega T
A sine omega t plus phi.
plus phi. अगर फेज डिफरेंस कुछ है तो फेज डिफरेंस क्या सिग्निफाई करता है सिद्धांत, कि फेज डिफरेंस ये बताएगा कि भैया particle t is equal to zero पे कहाँ से, हाँ एग्जैक्टली कहाँ से मोशन शुरू कर रहा है, मीन पोजीशन से, एक्सट्रीम पोजीशन से, या इन बिटवीन किसी पॉइंट से।
हाँ। स्टार्टिंग पॉइंट से कहाँ से? हाँ। हाँ।
क्लियर? सिंपली इसको तुम एक बार डिफ्रेंशिएट किए थे तो क्या आया था अपने पास, A omega
Omega A omega cos omega t plus phi
cos omega plus phi. इसको एक बार डिफ्रेंशिएट किए थे तो एक्सेलरेशन आया था minus
minus A omega square sine omega t plus phi.
sine omega t plus phi,
हाँ।
ठीक है। अगर मान लो फाई की वैल्यू जीरो, एक छोटा सा डाउट पूछ रहा हूँ, मान लो फाई की वैल्यू जीरो है सिद्धांत, ठीक है, so t is equal to zero पे particle कहाँ से शुरू कर रहा है, क्या तुम बता सकते हो?
मीन पोजीशन से शुरू करेगा।
मीन पोजीशन, बहुत ही बढ़िया। और यहीं अगर मैं बोलता कि यार एक्सट्रीम पोजीशन से शुरू कर रहा है तो यहाँ पे साइन की जगह क्या आता,
कॉस आ जाता कि फाई हो जाता पाई बाय टू तो omega t plus phi by two cos.
कॉस आ जाता, बिल्कुल सही बात है, सही है, गुड, ठीक है। अब ये जो सारी चीज है Uniform Circular Motion जो हम लोग पढ़े हैं उसका प्रोजेक्शन मैं लूँगा हॉरिजॉन्टल लाइन पे और तुम्हें सारी चीज दिखेगी, ठीक है ना।
ठीक है।
वो कैसे, वो देखो, ठीक है,
हम्म, हाँ।
कि मान लो ये अपना सर्किल है, ठीक है, वेव क्या है, सर्किल है, क्योंकि रिपीट हो रही है साइन वेव को साइन वेव सिंपली, ठीक है ना।
हाँ हाँ। हाँ।
तो आप देखो इसके कुछ रूल्स हैं, वो अपने को स्ट्रिक्टली फॉलो करने पड़ेंगे, ठीक है। एक सेकेंड रुकना। तो ये इससे कुछ पॉइंट्स है जो अपने को ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है, सुनना ध्यान से, कि जो मीन पोजीशन है ये है, ठीक है, यहाँ पे मीन पोजीशन क्या है, ये है, और ये एक्सट्रीम पोजीशन है, ठीक है।
हम्म,
इस सर्कुलर मोशन जब होगा तो मीन पोजीशन देखो, ये है मीन पोजीशन, ठीक है,
हम्म, हाँ।
ये फिक्स डायरेक्शन है, इसका अपोजिट लोगे तो गलत हो जाएगा, जो मैं बता रहा हूँ वो फिक्स है, स्टैंडर्ड है, ठीक है।
पूरी घूम के उधर ही आ जाए। हाँ।
सो यहाँ से particle ऐसे जाता है तो ये आता है पहला एक्सट्रीम पोजीशन, मतलब particle सबसे पहले कहाँ जाता है? राइट, देखो,
हाँ।
ठीक है, तो एक्सट्रीम पोजीशन आया यहाँ पे,
हाँ। जी।
फिर वापस कहाँ आएगा? मीन पोजीशन पे, यहाँ पे, तो ये फिर से मीन पोजीशन हो गया।
हाँ।
अब देखो अब कहाँ जा रहा है? लेफ्ट के एक्सट्रीम पे जा रहा है, सो ये लेफ्ट के एक्सट्रीम पे आ गया
हाँ।
और फिर वापस मीन पोजीशन आ रहा है, देखो फिर वापस घूम के मीन पोजीशन आ रहा है।
जी। हाँ।
ये देखो ये होता है राइट, ये होता है, बताओ क्या लिखूं, लेफ्ट या राइट?
और लेफ्ट लिखो कि उधर राइट साइड जा रहा था, इधर लेफ्ट साइड जाएगा।
लेफ्ट। ये क्या लिखूं, थर्ड क्वाड्रेंट,
लेफ्ट।
लेफ्ट, और ये क्या हो जाएगा?
राइट।
राइट, ठीक है ना। ये बहुत ही काम की चीज है और ये समझ में आना चाहिए तो मजा आ जाएगा, ठीक है। मतलब तुम्हारा पोजीशन मीन पोजीशन यह है, यहां से मोशन शुरू होता है, स्टार्ट होता है SHM, ठीक है।
जी।
और पहले particle कहाँ जाता है? राइट की तरफ जाता है, ठीक है। राइट में एक्सट्रीम आएगा, राइट में एक्सट्रीम हुआ, फिर वापस मीन, फिर लेफ्ट के एक्सट्रीम, फिर वापस मीन।
हाँ।
ये कंप्लीट वन ऑसिलेशन मैंने शो किया है तुम्हें,
जी। हाँ।
ठीक है। अब मान लो, देखना ध्यान से, अभी मान लो कि अगर इसी क्वेश्चन में, चलो फाई के साथ दिखाता हूं, ठीक है, t is equal to zero पे क्या particle मीन पोजीशन से शुरू कर रहा है? फाई की वैल्यू है यहाँ पे फाई,
अगर फाई एग्जिस्ट करता है तो इस पे नहीं शुरू करेंगे मीन पोजीशन,
नहीं शुरू करेगा। Sir t is equal to zero पे particle,
अनलेस पाई, अगर पाई है तो फिर मीन पोजीशन पे शुरू करेगा।
हाँ हाँ सुनना ध्यान से, सही समझ रहे हो कि sir t is equal to zero पे particle किसी पोजीशन से शुरू कर रहा है कि जो कि मीन पोजीशन से कितना एंगल बना रहा है?
ठीक है।
फाई।
हाँ। अच्छा हाँ। हाँ, सर्कल में तो सीधा एंगल का ही आ जाएगा।
टी बिल्कुल sine phi. T is equal to zero पे जो particle है सर वो मीन पोजीशन से नहीं शुरू कर रहा है मोशन, कहीं और से शुरू कर रहा है कि जो कि मीन पोजीशन से कितना एंगल बना रहा है दोस्त? फाई।
फाई।
क्लियर है?
हाँ।
ठीक है, या चलो फाई, अब चलो फाई जीरो रख लेता हूं यहाँ पे लेट से, तो और ज्यादा अच्छे से तुम्हें दिखेगा। मान लो फाई जीरो हो गया, वो भी दिखाऊंगा। तो फाई जीरो पे अगर मैं पूछूं यार, तो particle कहाँ से शुरू कर रहा है? मीन पोजीशन से, ठीक है।
हाँ।
पहले इसको समझ लो, फिर लिखने का मैं टाइम दूंगा, फिर आराम से लिखना।
ठीक है।
अभी फाई जीरो है तो टी इक्वल टू जीरो पे मोशन कहाँ से शुरू हो रहा है सर?
ठीक है।
यहाँ से शुरू हो रहा है,
मीन पोजीशन पे। हाँ।
ठीक है। किसी टी टाइम के बाद अगर मैं पूछूं कि particle कितना एंगुलर डिस्प्लेसमेंट बना रही है, ओमेगा टी,
हाँ।
किसी टी टाइम के बाद particle कितना एंगुलर डिस्प्लेसमेंट डिस्प्लेसमेंट बना रही है? ओमेगा टी।
ओमेगा टी अगर फाइव
ये ये कोई टाइम टी है तो ये एंगल कितना हो गया? Omega t.
Omega t.
Simple बात। क्यों? क्योंकि सर्कुलर मोशन में क्या होता है? एंगुलर डिस्प्लेसमेंट होगा। अगर तुम्हें ध्यान हो कि हम लोग जब क्या बोलते हैं, एसी पढ़ रहे थे तो वहां पे साइन थीटा था, तो थीटा को अपन ओमेगा टी से रिप्लेस करते थे। यही तो होता है सर्कुलर मोशन, सिंपल।
हाँ, theta is equal to omega t. हाँ।
तो वही मैं पूछ रहा हूँ कि टी टाइम पे कितना एंगल बनाया होगा? ओमेगा टी, खत्म। हाँ या ना?
जी हाँ।
अब देखो,
हाँ।
और ये जो होता है रेडियस जो होता है, ये लिखवाऊंगा अभी मैं, ये जो रेडियस होता है, ठीक है ना, एक सेकेंड रुकना, ठीक है।
हाँ। हाँ।
तो यही तो तुम्हारा डिस्प्लेसमेंट था किसी टी टाइम के बाद। तो हमने क्या किया, सिंपल प्रोजेक्शन ले लिया, जो भी था, ये जो लेंथ थी उसका हमने प्रोजेक्शन ले लिया हॉरिजॉन्टल साइड, हॉरिजॉन्टल लाइन पे, तो तुम्हारे डिस्प्लेसमेंट का इक्वेशन मिल गया,
हाँ हाँ। जी। हाँ। हाँ।
SHM के डिस्प्लेसमेंट का, समझ रहे हो? तो इसलिए अभी वेलोसिटी भी दिखाऊंगा, इसलिए बोला जाता है, ठीक है।
हाँ सर।
अभी वेलोसिटी देखो, अब मान लो वेलोसिटी की बात होगी, ठीक है, तो ये देखो वेलोसिटी कांस्टेंट रहती है, हाँ या ना?
हाँ।
वेलोसिटी कांस्टेंट रहती है, तो ये कुछ वेलोसिटी होगा यहाँ पे इस डायरेक्शन में, ठीक है, ये वेलोसिटी होगी,
हाँ।
ये अगर वेलोसिटी होगी तो इसका अपने कंपोनेंट लेना है हॉरिजॉन्टल साइड में, ठीक है। तो ये मैं नेक्स्ट स्लाइड पे, तो ये देखो, सो ये वेलोसिटी होती है, ठीक है।
हाँ। हाँ।
वेलोसिटी कितनी होती है Uniform Circular Motion में?
हाँ। ये Uniform Circular Motion में
कुछ कुछ रिलेशन सर्कुलर मोशन के याद होना चाहिए। आर ओमेगा, बिल्कुल सही बात है।
इसको आर ओमेगा होता है ना।
और एक्सेलरेशन क्या होता था? वी स्क्वायर बाई आर। कौन सा एक्सेलरेशन? रेडियल, है ना,
हाँ। हाँ।
ठीक है। तो ये देखो डिस्प्लेसमेंट तुमने देख लिया, तो अब वेलोसिटी देखो, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में अपने को कंपोनेंट लेना है इसका।
हाँ।
ये एंगल कितना था? ओमेगा टी, ठीक है।
हाँ।
सो ये ओमेगा टी, तो ये एंगल कितना होगा?
जी।
ओ, कौन सा?
ये 90 डिग्री हो गया। मान लो अगर मैं यहाँ पे ऐसे कर लेता हूँ, ये ओमेगा टी होगा, देखो ओमेगा टी, ये 90 माइनस ओमेगा टी, तो ये ओमेगा टी,
नाइन्टी होगा ना वो। हाँ। हाँ, ये ओमेगा टी होगा। अरे नाइन्टी माइनस ओमेगा। हाँ।
ठीक है। इसका कंपोनेंट लो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में, तो क्या हो जाएगा, v cos omega t, और v is equal to क्या लिखोगे, आर ओमेगा, तो आर कितना है, a,
हाँ। ठीक है। हाँ। तो ए ओमेगा कॉस,
हाँ
ठीक है।
तो ये क्या हो जाएगा, a omega cos omega t, ये क्या हो गई, वेलोसिटी हो गई।
जी।
तो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन मैंने प्रोजेक्शन लिया, आ गई वेलोसिटी, ठीक है। अब एक्सेलरेशन भी देखो, एक्सेलरेशन मैं दिखाता हूँ तुम्हें, इसी में देख लो, ठीक है, या अलग देखो, थोड़ा होच पोच हो जाएगा।
हाँ।
ये एंगल है ओमेगा टी, रेडियल डायरेक्शन में एक्सेलरेशन क्या है, वी स्क्वायर बाई आर, तो वी स्क्वायर बाई ए कर लूँ या वी स्क्वायर बाई आर, इसको तुम आर ओमेगा स्क्वायर भी लिख सकते हो, तुम्हें ध्यान है क्या,
हाँ। हाँ, आर ओमेगा स्क्वायर भी लिख सकते हैं, हाँ वो जानता हूँ।
आर ओमेगा स्क्वायर भी लिख सकते हो। तो आर क्या है, ए, तो यहाँ पे क्या लिख सकते हो, रेडियल डायरेक्शन में जो एक्सेलरेशन होगा सर, ये इस सर्कुलर मोशन का वो होगा ए ओमेगा स्क्वायर। तो इसका कंपोनेंट लो इस डायरेक्शन में, ये एंगल कितना हो जाएगा, 90 माइनस ओमेगा टी।
जी।
सो ये क्या हो जाएगा, A omega square cos 90 minus omega t, हाँ या ना।
हाँ। तो साइन ओमेगा टी, हाँ।
तो ये क्या हो जाएगा,
Minus sine
A omega square
omega
sine omega t.
Sir एक माइनस साइन भी लगेगा ना सर?
Minus का माइनस कहाँ से लाएँगे बताओ?
Cos pi by two x ये होता है ना माइनस साइन एक्स।
नहीं भाई, 90 माइनस थीटा तो कॉस साइन थीटा ही होता है फर्स्ट क्वाड्रेंट, माइनस क्यों आएगा वो बताओ तुम।
अच्छा ठीक है, दोनों में वही होगा।
माइनस डायरेक्शन के कारण आएगा, बिल्कुल सही बात है, डायरेक्शन के कारण आएगा।
माइनस तो डायरेक्शन से ले लेंगे फिर।
तो ये एक्सेलरेशन देखा सिद्धांत तुम्हें,
हाँ।
यही एक्सेलरेशन SHM का होता था,
हाँ।
ठीक है। सो कुल मिला के जो डायरेक्शन होती है, ठीक है, तो Uniform Circular Motion का जो हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्शन तुम लोगे तो क्या दे देगा तुम्हें, SHM देगा, जो कि तुमने देख लिया यहाँ पे, ठीक है।
जी। हम्म।
अब देखो इसका एप्लीकेशन क्या होता है, इसी को हम लोग बोलते हैं फेजर, ठीक है। एक साथ ही लिखना तुम, पहले समझते जाओ।
हम्म।
इसी को PHASOR DIAGRAM बोलते हैं, ठीक है।
हाँ हाँ, देखते हैं। हाँ।
अब मान लो कि कोई particle है, यहाँ पे समझना इस चीज़ को,
हाँ मान गया। हाँ मान गया।
ये मीन पोजीशन है इस particle का, और ये एम्पलीट्यूड है और ये एम्पलीट्यूड है माइनस ए और ए,
हम्म। हम्म।
ठीक है भाई। अगर मैं पूछूं कि यहाँ से कोई particle है मीन पोजीशन से, ठीक है, ये इधर जा रहा है,
हाँ।
तो इस मीन पोजीशन से इस एक्सट्रीम तक जाने में कितना टाइम लगेगा? मान लो इस particle का जो टाइम पीरियड है वो टी है,
ठीक है।
ठीक है, सो यहाँ से यहाँ तक जाने में कितना टाइम लगेगा?
हम्म।
ये तो तुम बता दोगे आसानी से, टी बाई फोर लगेगा, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है।
फोर हाँ।
लेकिन अगर मैं सोचूं, तुमसे पूछूं कि भाई मुझे तुम सर्किल पे दिखाओ, इसको फेजर पे दिखाओ,
हाँ। हाँ तो पूरा सेकंड क्वाड्रेंट आ जाएगा उसमें।
तो देखो मैं बना रहा हूँ, बस तुम्हें मुझे बत, तुम मुझे बताओ कि ये हो गया तुम्हारा सर्किल। सर्किल क्या बोलता है कि भाई यहाँ से स्टार्ट होता है,
हाँ।
ठीक है,
हाँ।
ये तुम्हारा एक्सट्रीम हो गया, ये एक्सट्रीम हो गया,
हाँ। जी।
और ये मीन और ये मीन। तो बताओ कि इसमें शो करूं इस particle को, कहाँ पे शो करूं?
हाँ। एक सेकंड, वो क्वेश्चन था कि मीन पोजीशन से उधर जाने में कितना टाइम लगेगा?
मीन पोजीशन से टाइम जाने में तो तुम बता दोगे ना टी बाई फोर एक क्वाड्रेंट जाने में, ठीक है।
हाँ। हाँ लेकिन ये ऐसे इसके अलोंग चलेंगे तो कितना टाइम लगेगा आप वो पूछ रहे
मैं ये पूछ रहा हूँ, हाँ इसके अलोंग भी टी बाई फोर ही लगेगा ना दोस्त।
नहीं sir three T by four लगेगा ना क्योंकि सब क्वाड्रेंट्स क्रॉस करके जा रहा है ना वो वैसे सेम डायरेक्शन में।
नहीं सिंपल मेरे पास कोई एक particle है, यहाँ से मोशन शुरू कर रहा है टी इक्वल टू जीरो पे इस डायरेक्शन में, और यहाँ पे उसको आना है
अच्छा उसी के डायरेक्शन से हाँ तो टी बाई फोर रहेगा।
टी बाई फोर।
हाँ।
बस मैं इस, मेरा क्वेश्चन ये है कि तुम मुझे इस सर्किल पे बताओ कहाँ से मोशन शुरू करूँ मैं,
सर्कल पे वो नीचे वाले मीन पॉइंट पे।
यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से या यहाँ से,
और नीचे वाले मीन पॉइंट पे।
नीचे वाले मीन पोजीशन किस डायरेक्शन में, लेफ्ट या राइट?
और लेफ्ट।
लेफ्ट, ठीक है।
हाँ लेफ्ट।
मतलब तुम्हारा particle यहाँ पे ऐसे जा रहा है, है ना, और यहाँ पे आएगा,
हाँ हाँ।
तो कितना टाइम लगेगा? टी बाई फोर सिंपली, ठीक है। यहाँ से तुम्हें सारी चीज दिखेगी बहुत क्लियरली, नहीं होता कि बहुत दूर से किसी चीज को देख रहे हो तो सब कुछ दिख रहा है तुम्हें, तो ये फेजर होता है, ठीक है ना।
हाँ।
तो फेजर कमांड होना चाहिए। अब मैं पूछ दूं कि वापस मीन पोजीशन आने में भाई कितना टाइम लगेगा?
आ, मतलब उसके ऊपर से या टोटल?
नहीं, वापस ये घूम के जाएगा और वापस आएगा ना मीन पोजीशन पे पहली बार। क्वेश्चन कैसे आएगा, Question भी करेंगे अपन कि पहली बार मीन पोजीशन वापस आने में कितना टाइम लगेगा?
हाँ एक और T by four. T by two.
T by two simply.
ठीक है, अब देखो इस टाइप का क्वेश्चन आएगा, ये तो बहुत सिंपल क्वेश्चन हो गया।
हाँ हाँ।
मान लो इसको हटाता हूँ मैं, ठीक है, मान लो कि मैंने बोला कि ये particle यहाँ से शुरू कर रहा है इधर, तो कहाँ पे बनाओ इस particle को, कहाँ पे शो करोगे?
हाँ। और पहले वाले एक्सट्रीम पोजीशन पे स्टार्ट करेंगे।
पहले वाले एक्सट्रीम से, यहाँ से शुरू कर रहा है ना,
हाँ तो राइट वाला जो। हाँ।
ठीक है। तो मीन पोजीशन पर आने में कितना टाइम लगेगा इसको? पहली बार
T by four
T by four, दूसरी बार
three T by four
three T by four, simply मतलब सर यहाँ से शुरू किया और यहाँ पे पहुँचना है, तो T by four, T by four, T by four, three T by four,
हाँ।
clear है। अब देखो क्वेश्चन क्या आता है वो अब बात करते हैं।
हाँ।
मान लो कोई particle है, ठीक है,
हाँ।
ये है पोजीशन ए बाई टू और ये है t is equal to zero. मैंने बोला कि कोई particle है t is equal to zero पे ए बाई टू से मोशन शुरू कर रहा है इस डायरेक्शन में, डायरेक्शन मैटर करेगा है ना,
हाँ डायरेक्शन तो मैटर करेगा
बिल्कुल। क्वेश्चन सुनो कि t is equal to zero पे कोई particle है ए बाई टू से शुरू कर रहा है
हाँ।
इस डायरेक्शन में, तो सबसे पहले तो मुझे बताओ कि कौन सा क्वाड्रेंट में मैं इसको बनाऊं।
फर्स्ट फर्स्ट क्वाड्रेंट
फर्स्ट में, फर्स्ट में बनाऊंगा, बिल्कुल सही बात है सर। आपका जो particle है, हाँ आपका जो particle है, देखो आप क्वेश्चन कैसे समझेंगे, इतना अगर तुम समझ लिए तो क्वेश्चन हो जाएगा।
ओमेगा टी हो जाएगा पाई बाय फोर
सर आपका जो particle है इस वाले कोऑर्डिनेट में है, मतलब इस वाले कोऑर्डिनेट में है, क्वाड्रेंट में सॉरी, और हो क्या रहा है सर देखो ये है एम्पलीट्यूड कितना है particle का, ए, ठीक है, और आपका उस टाइम हॉरिजॉन्टल लेंथ कितना है, ये वाली लेंथ प्रोजेक्शन, हम्म
ए हाँ। अ, ये वाली लेंथ ये हो जाएगा omega t sine theta
नहीं
A A sine omega t sorry A sine omega t
ध्यान से पहले सुनो, सुनो आराम से, t is equal to zero पे, ठीक है, t is equal to zero पे particle मीन पोजीशन से कितना दूर है लेंथ वाइज?
हाँ हाँ। लेंथ वाइज ठीक एक सेकंड बस।
हम्म नहीं लिखना नहीं है, ऊपर देखो तुम, ऊपर देख के बताओ आप,
हाँ हाँ।
देखो यहाँ पे,
नहीं लिख नहीं रहा हूँ मैं बस थोड़ा डायग्राम ड्रॉ कर रहा हूँ।
हाँ समझो यहाँ पे,
हाँ अगर एंगल है ओमेगा टी तो A omega t A sine omega t.
नहीं एंगल की बात नहीं, Angle की बात नहीं, समझो सुनो, ए साइन ओमेगा टी जो मैंने सिद्धांत लिखा है ये डिस्प्लेसमेंट है किसी टी टाइम पे, हाँ या ना,
हाँ हाँ
ठीक है, किसी टी टाइम का ये डिस्प्लेसमेंट है।
हाँ।
अब देखो
जी।
किसी T time T is equal to zero पे तुम्हारा particle ए बाई टू से शुरू कर रहा है,
हाँ।
ठीक है, तो भाई t is equal to zero पे तुमने कितना डिस्प्लेसमेंट कवर कर लिया ऑलरेडी?
हाँ। A by two.
A by two,
हाँ।
हाँ या ना? तो ये डिस्टेंस कितना होगी दोस्त?
हाँ।
ए बाई टू,
अच्छा डायरेक्टली बोल सकता हूँ। हाँ।
क्योंकि यही लेंथ तो शो कर रहा है तुम्हें, यही तो डिस्प्लेसमेंट शो कर रहा है, हॉरिजॉन्टल लेंथ पे यही तो डिस्प्लेसमेंट शो कर रहा है particle का।
हाँ हाँ। हाँ हाँ समझ गया मैं।
क्लियर हुआ?
हम्म।
और यही प्रोजेक्शन देखो, ध्यान से देखो इसको, ए बाई टू धीरे धीरे बढ़ते, हाँ ए बाई टू दोस्त धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते एक्सट्रीम पे आएगा तो ए बाई टू ए हो जाएगा, हाँ या ना?
हाँ हाँ। हाँ मैं उसको अलग चीज के बारे में सोच रहा था।
प्रोजेक्शन शैडो
हाँ। हाँ।
क्लियर हो रहा है?
हाँ हाँ।
ठीक है ना? अब देखो, अभी डिस्प्ले, अब तो आराम से ये एंगल बता सकते हो। ये एंगल अगर पूछूं मैं थीटा, तो थीटा
हाँ ये एंगल तो बता सकते हैं। ठीक है और तो basic cos theta is equal to 1 by 2।
ये आराम से सर बहुत ईजी। हाँ तो थीटा हो जाएगा थर्टी डिग्री, तो पाई बाई सिक्स,
हाँ थर्टी डिग्री। हाँ।
theta pi by six.
बाई सिक्स तो omega t is pi by three.
हाँ अब इसी चीज को ये थीटा है। अब देखो ध्यान से सुनो, अब particle को यहां से यहां तक जाने में अगर मैं पूछूं, सुनना ध्यान से, कि यहां तक पहुंचने में इसको कितना टाइम लगेगा,
हम्म।
कि particle t is equal to zero पे ए बाई टू से शुरू किया है और पहला एक्सट्रीम जाने में कितना टाइम लगेगा भाई, तो क्या बोलोगे सर यहाँ, हाँ सुनो ध्यान से, कि सर ये जो एंगल है particle theta is equal to omega t से कवर कर दे, थीटा को ओमेगा टी से कवर करवा दूंगा मैं,
ये तो देखना पड़ेगा। हाँ। हाँ।
और थीटा कितना है सर पाई बाई सिक्स, और मेरे को टाइम पीरियड और ओमेगा में रिलेशन पता है, t is equal to two pi by omega, तो ओमेगा क्या हो जाएगा two pi by T into छोटू टी जितना टाइम लगेगा, तो टी बाई ट्वेल्व।
हाँ। टू पाई बाई ओमेगा। अच्छा हाँ।
तो इस particle को ए बाई टू से ए जाने में कितना टाइम लगेगा, टाइम पीरियड का twelve second, one by twelve, T by twelve.
T by twelve. हाँ। हाँ।
समझ में आ रहा है?
हाँ हाँ।
अब मैं पूछूं कि भाई मीन पोजीशन आने में कितना टाइम लगेगा इसको, पहली बार मीन पोजीशन आने में,
तो T by twelve plus T by four.
T by four, T by twelve plus T by four.
तो वो टी बाई ट्वेल्व और टी बाई थ्री।
हाँ वो सॉल्व कर लेंगे, बट अपने को समझ में आ रहा है ये चीज़ क्या चल रहा है,
हाँ।
ठीक है।
हाँ। हाँ।